हेलो फ्रेंज वेलकम टी टॉप मस्तों सक ऐसे आप सब लोग दोस्तो पॉलिवूड की बहुत ही शामदार फिल्मे जैसे की हंगामा, भागवान और धूम फिल्मों में नजर आने वाली एक्ट्रेस रीमी आज के समय में फिल्म इंडेस्ट्री से दूर हो जोकी है हाला कि वो आखरी बार टीवी रियालिटी शो बिग बॉस में नजर आई थी, उसके बाद उन्हें देखा नहीं गया दोस्तो आज हम आपको रीमी सेन के बारे में ही बताने वाले हैं कि वो आप कैसी दिखती हैं और क्या कर रही हैं आपको बता दे कि रीमी सेन ने बचपन से ही फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था बता दे कि रीमी सेन का असली नाम शुबो मित्रा सेन हैं और उनके इस नाम को बहुत कम लोग जानते हैं और वैसे भी इंडरेस्ट्री में आने के लिए उन्होंने अपना नाम बदल लिया था आपको बता दे कि रीमी का जन्म 21 सितंबर 1981 को कोलकता में हुआ था और उनकी बचपन से ही इच्छा थी कि वो एक अभीनेत्री बने वही उन्होंने बचपन में ही बंगाली फिल्म दामू में काम किया था और ग्रैजुएशन की पढ़ाई खत्म करने के बाद रीमी सेन मुंबई आ गई मुंबई आकर वो मॉडलिंग करने लगी और मॉडलिंग की दुनिया में खुम नाम कमाया लेकिन बॉलिवुड में उनकी एंट्री कॉमेडी फिल्म हंगामा के साथ हुई उनकी पहली फिल्म हिट साबी थुई वही रीमी को फिल्म फेर के बेस्ट डेब्यू आक्टरस के तौर पर नॉमिनेट किया गया और उसके बाद रीमी का करियर आगे बढ़ने लगा बता दे कि रीमी ने हिंदी फिल्मों के अलावा कई बंगाली और तेलगो फिल्मों में भी काम किया वही धूम गरम मसाला के बाद उन्हें सलमान खान के फिल्म क्योंकि मिली और इस फिल्म में उन्होंने शांदार अभी नहीं किया वहीं इसके बाद वे दिवाने हुए पागल फिर हिरा फेरी गोलमाल जैसे फिल्मों में नज़र आई इसके अलावा उन्होंने पहली बार बुद्या सेंग फिल्म में निर्माता के तोर पर हाथ आजमाया अब रेमी काफी बदल चुकी है और फिल्मों से काफी दूर रहती है बता दे कि उनके पिता का नाम राजा सेन है और माता का नाम पपीया सेन अगर बात करें उनके लव लाइफ पार्टनर की तो रोचेला राओ दोस्तों आपको बता दे कि वे शोचल मीडिया पर एक्टिव रहती हैं और अपने होट और बोल अन्राज को अपने फैन्स के भी शेयर करती हैं जैसर कि आप देख सकते हैं तो दोस्तों आपको रेमी की कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद आई कमें शेक्शन में लिकर जुरू बता हैं मिल दो नहीं वीडियो के साथ साथी सभी नहीं तरिक लिए एक लाइक तो मनता है स्टे चीवन गिडबाई